स्टुडेंट्स अज अपने सिलेबस दी तीसरी स्टोरी जिसदा नाम है स्पैरोस उस बारे जानकर ही प्रापत करांगे इस स्टोरी दे राइटर ने जी के ए अबास पूरा नाम है खवाजा एहमद अबास सब तो पहला आसी इना दिबारे थोड़ा जान लेने हैं बच्चे ओ ए साड़े इंडियान ने के ए अबास पानी पच पैदा हुए आते एहे बहुत ही मशूर साड़े पारदे लेखक वी रहेने सक्रीन राइटर रहेने फिल्म डिरेक्टर रहेने इना ने शोर्ट स्टोरी लिखियाने जिमें के तो आनू ए जड़ी स्पैरोज है इसलेबच है इसे तरह प्लस टू दे इसलेबच तो आनू एक इना दि स्टोरी लिख्यों पढ़नू मिलेगी जिसदा नाम है पोली बहुत ही सुंदर स्टोरी है अते इना ने नोवल्स भी लिखे ने अते जी में मैं पहला दसेया के है फिल्म दे डिरेक्टर भी रहे ने एक इना दी मुवी सी साथ हिंदोस्तानी जो साड़ेपा रदे मशूर एक्टर अमिताब बच्चन जी दी पहली मूवी सी ओ इना ने डिरेक्ट किती सी इस तो इलावा इना ने बहुत सारी मेरा नाम जोकर, अवारा, हीन, ए सारियां मूवीज दी इहेन ने स्क्रीन डिरेक्टर रहेने इना नू पदम शिरी दा खिताब दिता गया पारसरकारवलों उननी सो इस्तासी स्वी देविच एना दी डैथ होई ओन बच्चेयों जिमें के ता अनू नाम नाल कलियर है स्पयरोज ता अनू पथा है के स्पयरोज के हा जान दा है चिडिया नू उने इस स्टोरी दा नाम स्पेरोज क्यों है जिमें तूसी स्टोरी सारी जदो जान लोगे ता तो नो पधा लगेगा पैलना असी जान लेने है कि साधी सोसाइटी दे विचना कई वारी ए तब का बन जान दा है कि आप बंदा माड़ा है आप बंदा चंग है गुड दा बैड दा तगमा लग जानता है जड़े चंगे पीपल ने लोक ने ओहो बुरे लोका नू मतलब अपनी जज्मेंट होना दे उपर अपनी जज्मेंट लगग कर देने ते होना नू कई वारी पनिश्वी कर देने सजामा भी देने इक इस स्टोरी दे विच एक बड बड़े लोक देने विच भी पाई तो एना देना नी खेड़ना ए बंदे जड़े जड़े सोसाइटी दे ली ठीक नी हैंगे इनोसी कहनने जी सोशल अस्टैसिजम ते हुन इस स्टोरी दे विच भी ना एक यंग मेंडी कहानी है नोजवान बंदे दित कहानी है जिज्दे नाल बहुत ही ज्यादा बुरा विभार किता जानता है उसदी सोसाइटी वल्लों तरम भी विच चानता है उसदे जिस नाल उसदी जड़ियां अमभीशन ने पूरियां नहीं हुन दियां ते फेर ओहो एक इनसान ना रहके एक जंगली जानवर बन जानता है बीस्ट बन ज गया कि असी ओस्ते दोश ला साग दे है कि योदे ही कसूर सी कि किसी होर्दा कसूर नी सी तब अच्छो इस क्वेश्चन दा आंसर जानन दे लाई असी एस स्टोरी पढ़ने शुरू करते हैं स्टोरी दी शिर्वाती लाइन है जी दा सन वस सेटिंग बहाइंड दा मैंगो ग्रोव विच फ्रींज दा वेस्टन इक्स्टिमिटी अफ दा विलेज वें रहीम खान रिटर्न फ्रूम दा फिल्स ता स्टोरी दी पहली लाइन तो सान नू दो गलना दा पता चालला है एक दीशदा वर्नन है के जडा पिन्ड पचमी हिस्सा पचमी चोरला है विल्कुल बौंडरी वाला इससा है जिथे के पच्मी पासा पिंट दा खतम हो जाना है, उस जगा दा वर्नना है, उते कुछ मैंगो दे ट्रीज ने, उना दे विच्चों दी जड़ा सूरज है, उहो छिप रहा है, दा सन्वा सेटिंग, उधों अपने करे वापस मुड़ रहे है, रहीम कान खितना तूंग, ता जिमें बच्चे ओ सूरज जदो छिप दा सानु पता है कि ही कोई मारी गल दा सूचक हुंदा है, सूरज दा छिपना इस तरह दा, जिमें जे सूरज चड़ दा सनु हुंदा है कि कोई चंगी गल होन वली है, ता एथो ही सानु पता लायांद है कि जड़ी स्टोरी है, इस जड़ी तो नो इस दे बारे में दस दा जाओंगा, हुन रहीम खान बारे दसे है कि हो फिफ्टी ओड यर्ज दा है, मतलब पंजाग साल दी उस दी उमर है, काफी स्टॉंग है, मजबूत श्रीर दा, कद कर दा है, ते ओ उस दे शोल्डर्स दे उपर, मोड़ें दे उपर उसने हल रख्खा हुए है, ते अपने दो बल्दानों हखदा हुए, ओ आ रहे है, ते ओ जिस तरह के किसान हुदा है, ओ अपना शामनों का वापस आदा है, बिल्कुल उसे तरह दा जेकर है, ओ इस तरह करदा हुए आपने पंड दी में स्टीट दे विचों दी लंग दे, लेकिन एथे बच्यों एक होड देखो था जीकर होया है Hottie and Unfriendly air नब की होया tu कोई जड़ों कोई शब्सिर, जड़ें वीमिन विच ऊठेंगा हुऊआँ इस तरह दी Unfriendly air लेकिन एथे Do ने के इस जड़ों कोई आडे हो कस दो नब कलियर हो जाना है Unfriendly air तरंदा सिंबल है के उस दापिंद दे विच कोई दोस्त नहीं है होनु जी वे ही पिंद दे विच दाखल होन द ऐ, ऑचोपाल दे कोलों दी गुजर द है चोपाल दा मतलो बचें तानो पताए के जेड़ा चोपाल है और जिससे के सथ जूड़ दी है सारे कठे होके बैठ देने, उस नोसी चोपाल के ने, जमें तुसी पिक दे विच देख रहे हूँ, उन्हें थे बारा कुझ जड़े ने, किसान, ओ कठे होए ने, ते इवनिंग हुका पी रहे ने, स्मोकिंग कर रहे ने, वेले ने, स्मोकिंग कर रहे ने, पर जोदों हो उस गॉसिपिंग दा हूंदा मतल हूंदा मतल हूंदा है काना फुसी पहला हो बड़ा खुल के गाल कारने पर जदो रहीम खानों दे कोलों दी लंग दा है तो उना दी जड़ी हिलेरियस गॉसिप है और कॉशिस विस्पर्स दे विच बदल जान दी है कोशिएस विस्पर्स मतलब जाना लोह काना फुसी कर दे ने कुई करने ज़ गल कर दे हुनों खुलके नहीं कर दे ऐस्थो यह पता लगद है कि जड़ा रहीम खान तो वह किन ना मतलब की या ता ज़र देने या फिर और उस ना लोह गल बात नहीं करना चान दे उस दे समने पोल्डे हो ने डिडी विस्पर अधों तक चल दी अधो तक हीम खान क Jewish कद्मा यावाज हो ये ओना तक पुंचनी पूंच दी रहे तया है उस तोब जदो हो को उस्दे जान दे образом Fredma लिडेस्पा अवाज Л Christina 6 दिया खतम ये फेर हों कालु बोल दा है उन्हों उत्थे जड़ा एक कालु है वो खुका ुपीवरे है है जी हुका पिंदे होइओ हो बोल रहे है ते communal हुका है थे देखो बच्चे लिखा है communal हुका कम्युनल हुका हुँदय है जदो काफी सारे लोग एक από हुखा पिंदे ने इसनों सी communal हुका के ने हुका पिंदे हो जड़ा है ओ कहने है रीमा अग्डोगल कहने है कहने है देखो निर्दाई शैतान जा रहे है डैविल कहा गया देखो डैविल कह रहे है कालू किसनों रहीम खानू हुन एक होर बैठा हुथ हो दोस्त नन्ना उसे चो पाल दे विच बैठा है वो कौन है जी मोटा जा स्वीट सैलर है मठ्याई बनांदा है हो कहने मठ्याई वेच्द जा रही है हजे कल ही उसने रामू दे मुंडे नू कुट्टिया क्योंके क्योंके उसने उसने बल्दा एक पत्थर मारे है सी रामू दे मुंडे ने उसने बल्द सी उसने उपर एक पैबल मारे है पैबल छोड़े पत्थर नू कहा है ते उनने रामू दे मुंडे नू जूँ कोडियों सेगा जढूति . इधे जल्दार सुन और अपनी इसरारती मुंडेयां दोरा . अठीक गल्ग छोर सोच ना ली थे है के रहीम खान नूं सिता की ता जनुन आ रहीम खान टनंग किता जयंद्ग साहीं तुथलेस्ट माउथ, अपना आपना जढ़ा है, टुथलेस्ट माउथ जढ़ा है, उपन कर द महां भाआ ओसे डालंड किया इंतल को ilgili सब्सक्राइब कर दधा है कि मतलब च baruकि में अपनी जिंदक द जालम आदम नीदेखिया। क्रुवल मैं आजा कदे नहीं देख्या एदे अंदर ना था कोई दिया है किसे बचे लई ते ना ही किसे लाचार एनिमल लई किसे जानवर लई कोई दिया पावना नहीं है तो तक के जड़े अपने बच्चे ने ओवी एदे करतों पाजगे हुन बच्चे यो इस पेरे तो सानू रहीम खान दे क्रेक्टर दियां कई गलना दा पता चाल दा है के रहीम खान दा पिंच कोई दोस्त नी ओसनल कोई गल निं कर दा इवन के जड़े ओधे पिंड दे प्रेंड वाले ने ओसनू पसंद नी कर दे हलाके ओस तो डर दे वी ने उस दे समणे कुछ नी कहन दे ओस दे पिठ पिछे बहुत बराई कर दे ने थोड़ा जा सनू एवी हिंट मिल दा है के रहीम खान नू तंग भी किता जान दा है जि इना सारे लोकां दी गलबाद दा जड़ा विशा है कौन है रहीम खान एसे दोरान वो अपनी हट दे विच अपनी चोंपडी दे विच मों जान दा है जड़ी के सिंबॉलिकली स्टुड गॉंट एंड अलूफ तब बच्चेयों मैं तो नू इस स्टोरी दे शुरू ज कहा कि एजड़ी पूरी स्टोरी है इस सिंबल्स नल पर ही हुई है खुद एथे राइटर ने सिंबॉलिकली यूज करे है हुने थी हटनू की कहा गया है गॉंट एंड अलूफ गॉंट दा मतलब भूंदय भी सुनसान जी अलूफ मतलब बियाबान जी जित्धे आले दोले कु इन लाइना तो बच्चे उसान नू ए सिंबल्स ना पता चल ला है कि किना कला है रही हुखा ना तै कोई दोस्त है नाई ये कार्दयाल दोले कुई रहन दे तक कार्जागी की कार्दय जी ओजड़ा अपना हल है उस नू अपने दिवार दे नाल अटिका देंदा है अते अ कि अपने कार्थ नो हो पाईर रहीम खान अन अपसेक्विश वैस उस नू असन चुन दीए अ बड़ी नम्दीजी ओझ मैभिगणाय है कोई जड़ही हो प्यरूण थू रहीम खान नू पच्छाडार घटी के अपने कार्दया से नू थोड़ी दू दोल हो हाई दे तो रह एकदम रहीम करने वोस ते वोल्य वपक्वेस्चिंस फायर करते हैं बहुस सारे कुछें नदी बचाड करते हैं वाट इस इत की गल है आइवांट ईट जाओं गाता नी तो बोलदी क्यों नी वोमें थरा जड़ा बेटा है तेरी पतनी उसरफ ये दो वर्ड बोल दिये बाकी दे वर्ड जड़े हैं रहीम खान खुद पुरे कर दा है तो तोसी देखो के ओ अपनी वाइफ देली ये वर्ड यूज कर रहे है ते ओनु ए रिलाइज हो रहे है के ओने राइटली गैस किता है के मैं जो वुमेन कहना चांदी है उस दी मैं सेंटेंस पूरा करता ते मै सही कहिते है उसमें के और वोफॉय मैं को सेज से अपने ब्रदर कौव गई एक नूर पूर विखे गई कुछ दिन तक वापस आजेगी ओओ ओस आ देवालो हो म्हुत गया टा आपना चाहते अपना दोर उपन कर दा है उनू पराम चाहतेएắng जाएं जाहता है उन्हातों प वापस नहीं आएगी अंदर आके अपनी डार्क हट दे वी चेंटर कर दे ता बच्चे आथे देखो डार्क हट दा मतलब नेर परी जड़ी चॉंपड़ी है एवी क सिंबॉलिजम है पुरी पुरी स्टोरी देविच जित्थे के कोई रौशनी नी है जगो पता तो लूब के रौशनी नी होंदी था उथे प्रॉल्म्स होंदी आने तैतों स लूब पता लाद है के रहीम खांदा जड़ा लाइफ है वह हट दी तरहां वही डार्क है जाके जी मंजे ते बैठ जानता ह एक बिल्ली बैठी है कॉर्णर थे ओ अवाज कर रही है उन उस दे कोई नहीं है जिस्ते अपना हो जड़ा गुसा है हो चाड़े तो वेंथी जैंगर की करदा है हूँ स्लैमिंग दोर विद वाइलेंस कोई नहीं है जिसनों के उसनों आके शामदा खाना दवे कोई नहीं है जिसनों क्यों गाडा कड़े या कुटे रहीम खान बहुत ही ज्यादा बे अरमी महसूस कर रहे है खुश नी है हूँ, हमेशा हूँ अपनी वाइफ दे नाल गुसे ही रहा जाता को दे नाल सी, ते हूँ अपनी एबसेंस ने, क्योंकि वाइफ हूँ है नी उसनों हो ज्यादा गुसेच परता, अंगर दिम स्टेल मोर, तब अपनी वाइफ दे नाल किस तरह दे रिलेशन ने, वाइफ नू हो कुटदा मारदा भी है, ते बीटदा वरड़ा है, कर्स दा उसनों गळां भी करदा है, ते हूँ जदो है नी ता हूँ ज्यादा गुसेच पर गया, हूँ नो हो चले गई, सोच रहे है, अपने मंजे ते बैठा हुया, वे सारी अंगल्ना सोच रहे है, ते वे सारी ने निश्चा कर लेया कि जो हो खाना नी खाएगा विदाओ इस फूड, तो ती साल दी मेरीड लाइफ हो चुकी जी, 30 यह ओफ दियर मेरीड लाइफ होना दी, 30 साल दी मेरीड लाइफ दाजान्त हो गया एक तरा नाग, पर हूँ हमेशा है उसने इस सोचदा रहन कि जी वुड लीव हम वंडे, कि किसे ना किसे दीनो हो मननू छटके जाएगी, अधे एक वारीता उन्हे आस भी किप्ती सी कि अजे चली गी होएगी, मतु हो गया होना किसे दीन है जी गल, ता मतलों उसनों हमेशा है लगदा रहा कि उस जड़ी वाइफ है उसनु छटके देखो दी वाइफ दा नाम इस चैप्टर देविच नहीं आया लेकिन दोने बच्चेयां दा नाम आया ता जड़ा वड़ा बच्चा है बुंदू क्योंके उसदी सिवेर बिटिंग हुंदी सी नहीं वाट इस जादा कुटमार होए जदों नजाइज कुटमार होए वन्हों अपा सिवेर कुटमार होए ता तिन सालां बाद उसदा जड़ा चोटा बेटा है नुरु ओ अपने ब्रदर देकर चला गया नुरु नुरु हुन छोटा है जैनि कि उसदी दो पुतर है एक बंदू है तेक नुरु है ता तिन साल पहला ओवी चला गया तिछे साल पहला बंदू चला गया उस दिन तो बाद रहीम खान नूँ श्योर हो गया सी है पका हो गया सी के ओ वी एक दिन अपने ब्रदर दे कर चली जाएगी पर हुन जिमे के ओ जा चुकी है ओ हो he felt unhappy ओ हुश नी है दुखी है पर उसनू sorry नी है यह जड़िया चीज़ां बच्यों यह जड़ा सेंटेंस है यह समझो ना लाए है he felt unhappy not sorry उन्हों अपने किते ते पश्तावानी है हाँ उन्हों दुख जरूर है उन्हें कदे अपनी वाइफ नू प्यारी नी किता ही नेवर लवड इस वाइफ सगो आज जो हो थोड़ा जा अनकमफर्टेवल महसूस कर रहे है बेयर आमी जी महसूस कर रहे है जिमें के अपने किसे करदा कोई निसेसरी पीस ओफ फरनीचर होए फरनीचर देखो यह बहुत ही वधिया फ्रेज यह नो तुसी सिंबल भी बच्चेव समझ साख दे हूँ मैं दून दसे है कि कई जगा सिंबल्स यूज किता है कि अबास ने ता देखो उसने अपने पतनी नो की समझ दा है उस दी निगाद विच उस दी पतनी दी की उकात है अब भी अपने पीस ओफ फरनीचर यह मैं इक फरनीचर होंदा अपने कारदे विच लकडी दी चीजा होंदिया ने निसैसरी मतलो जरूरी कोई जरूरी चीज होए ओ अपा दूर होगी ओ चलेगी एस बिन रिमूब्ड हो चलेगी क्योंके ओचीज जे दूर हो जहाँ थोड़ी जी एंकमफर्टेबल महसूस होंदी है कोई फरनीचर दीजे जरूरी जी मालो कोई चेयर टूटजे जिसनों सी रोज यूज कर दे होई है या कोई टेबल टूटजे जिसनों सी रोज यूज कर होई है तो सी थोड़ी जान कमफर्टेबल महसूस कर दे है लेकिन उस दी पतनी जी निगादे विच की है निसेसरी पीस ऑफ फरनीचर ता हुन जोदो चली गई हुन उनु दुखिस गालदा है के जेड़ा उस दुख्या होया दिल है इंबेट एंबेटेड हाट है उदी ज उसा चड़ा होंदा सिधा पनी बच्चे नु कुटमार कर दा सी बच्चे चले गए फिर अपनी वाइफ दी वी कुटमार कर दा सी उनु ओधी वाइब भी चली गई हुन्हें सारियां गल्लां बैठा हो मंजे दे बैठा सोच रहे हैं तान ती सालां तक उस दी वाइफ कर दे आपनी लाइफ दे आल सी तब अच्चे ए लाइन थोड़ी जीतीया ना समझो के रहीम खान एन निर्दई क्यों है आज यह ति आए वली लाइन तोसानों कुछ कलियर होंदा है के उसनों बहुत सारी यह प्राउम्ल्स ने अपनी फैमिली दे ना कुछ दे ना कुछ प्रती होंने कुछ शिकायत करें, इसे तरह सोसाइटी दे अगेंस्ट भी उनू कुछ गिलेशिक वेने, इसे तरह उनू अपनी जिंदगी दे प्रती भी गिलेशिक वेने, तब आ एना सारया शिकायता दा गुसा उ किस्ते उतार दा रहा अपनी वाइफ ते, ती साल ना तक अगले पारे दे विच बच्चे उनू पता चाल दे कि अगली ऐसी गल कही है कि वनू शिकायता नेया सारीया फैमिली नाल सुसाइटी ना लाइफ नाल एथ तो सानू एस पेरे तो गिलेशिक वन्दे हैं, जदो हू जवान सी ता उस दे ब्रबर पिंड चोई नी सी जो उस टे जडों डाइविंक कार्डा सी कनाल ब्रीजतों त ओचीजाह आथ चीजाएं ने, कनाल ब्रीज मतलब जिमें अपने इस पेंडमी य नहर होवे उस दे ब्रीजतों डाइविंक जिमें कारने कि तो उनू प्क न बीच टिख ढहहे है tuta स़ारिया calculus ओजिंग होई अपनी यूथ देविच ताहु बहुती ताकतवर जवान सीगा जिसदे जोगे खेड़ा खेड़ा सी ते उसनु कोई इना खेड़ा निसी सागदा हुन बच्चेव एथे रहीम खांदियां दो खवाइशनादा जिकर हुंदा है जो उसने एजा यूथ जवानी वेले जो अप कर्णी बच्चेव जान देऊं जिदे विच तरहं तरहं दे कर्दब दिखाई जान देने तूर कर दी फिर दी हुंदी यह कदे इस शहर कदे उशहर था तो उस्चेव नू भी जवान करना चांदा थी ओ जड़ी सर्कस सेगी ओज़ पिंड़े कोलों दी गई ए ते सर्कस वीचि उसने सोचया कि उसदियां जडियां इच्छामाने अभीशन्स ने ओदे विचोदा करियर है हुनों किस तरह दी जिंदगी चांदा सी हो ट्रेवल करन वाली जिंदगी चांदा सी उसनों एदर उदर जाना यातरा करनी बड़ी वदिया लाग दी इसी आती हो फेम चांदा सी कि मैं परसिद भी हो तुसी देख्या हो ना कि वह बहुती वदिया स्पोर्स परसंदेहा सी ता है जे परसंन हमेशा हुन दिया है कि मैं जंदगीच परसिद हो लोकी मनु जानन ता हो अपने जड़े पुष्टैनी किते ने ओना चो हो जिमें के पाड़ी देख्यों दिल निसी लंदा उजिए दो ख्वाइशां सी कि का सरकस देविच कम करना ते दूसरा इको लड़की नुचांदा सी ता हुने थे ओ लड़की दा नाम दसेया जी राधा जो के रामचरन दी लड़की है पिंड़ बनिया है उस लड़की दा नम राधा ते ओ उसनो अपनी जीवन साथी बनाने चांदा सी रहीम खान उसने राधानू कदो देख्या एकवरी ओ रैसलिंग मैच देविच उसने देख्या पिंड़की कुष्टी दा मुकाबला हो रहा सी ते ओ थे ओस दा ए जिंदगी दा सब तो वदिया मोमेंट सीगा पल सीगा जदो उसने अपने विरोधी नो एडवर्सरी दा मतलब दा बच्चे विरोधी नो जदो उसने हराया वेनक्विशिंग उसनो कुष्टी दे मैच राया ते ते वर उसने देख्या कि राधा उस वाल बड़ियां हसरत पर यह निगाहां देनाल देख्या है ता उस तो बाद दोना दियां आपस कुछ मुलाकाता हुए यह फर्टीव मीटिंग्स बच्चे वो चुप चुप चुपेती है वाल यह मुलाकाता हुए ते वस मुलाकाता देविच उसने अपने प्यारदा इजहार भी किता पर यह दोने इच्छामा जडियां हो दियां सी के एक ता सरकस नुग स्था आपसी नुग स्थाथ जाएं काना दे दूसरा रादा दिनाल श्यादी करना इज सब्सक्रादी नहीं देविद बहुत इस अमपिशिए अउजदे पेरेंट्स नै एह उजदियां दोने ही छामा नु खतम करता यानि के ना ता हो सरकस जोन कर सक्या ते नहीं यहो रादानाल शादी कर सकया. उन सरकस्ट चड़ा कम करना सी, वो बहुत ही छोटे किसम्दा कम सी, अनैतिक सी गा, किसलिए एक रिस्पेक्टेबल फार्मर लई, जिसलिको इजद है, फार्मर है, किसान है, उन सरकस्ट काम करना जंगी गलनी है, यह उदे पेरेंट्स केंदेने, उदे पिता होन, चाहे उदे दादाजी होन, चाहे उदे सारे एंसेस्टर जो पूर्वर सी, उनाने हुन तक खेती जोते सी, खेती बाड़ी किती सी, ते उनु भी हुन नहीं करना पहना सी, हुन दुझे पास से इरादा देना शादी करना, जो के एक हिंदू बिरादरीना सबंदित रख दी है, ते काफिर है, हुन बच्चे ओक काफिर दा मतलब हुन दा है, के जड़ा नॉन बिलीवर होवे, जो मतलब अल्लाच विश्वाशना कर दा होवे, उनु काफिर, आइडिया ही गल सिगा, क्योंके नाता एदेच कुई तार्मिकली गल सी, ते ना ही एह सही सी, कुई रिस्पेक्टली गल सी, इस करके नाता हो सर्कस जोयन कर पाया, ते ना ही रादा नालो दी शादी होई, कुछ समय तक रहीम खान दे दिल दे विच गिला रहा, ते उस ने, उस दे मांचे आया, के मैं हुन विद्रो कर दा, रहे बिलियन, ता मदल हुन दे विद्रो कर आपने माबब दे अगेंस्ट जामा, अपने सॉसाइटी दे समाज दे अगेंस्ट जामा, पर हुन तो उनु तो पता है के रहीम खान ते ओस दे जड़े पूरवज ने, उस सदियां तो सर्फ डम दा शिकार रहे ने, सर्फ डम दा मदल हुन दे बच्चेयों, जदो किसे लैंडलोड दे कोई मालक होवे जमीन दा पाउदे कोले खिती करी है, जिमें पंजब बीच सीरी होना के देने अनु कहने जी, उनों दे खूंदे विचे बिसया हुया कम, ते चाहे हो जिनी मर्जी करी ना करे, पर अपने फादर दी जड़ी ओधे पीता ने बहुती ज्यादा तक्का किता क्यूंके दोने काम हो करनी पाया, उन्छे मांच बहुत ज्यादा करीना है, पर प्रॉलम में है आपने माबाब दी इस जो भी उस दे नाल गल्ट गल्ला हूए यान div ऑफ अउस लानी है नहीं हो माबब दे अगेंस जासाद है ते नहीं हो दे जो समाजीक बंदन ने उना दे अगेंस जासाद है कुछ दिना बाद सरकस पिंट छटके चली गई ते रहीम खान दा जड़ा एक सिक्रेट प्यार सिगा रादा दे नाल ओवी कदम खतम हो गया केम टू एंड अबरप्ट एंड सदन एंड जदा मतल हुंदा है रहीम खान ने चलाकी दे नाल राम चरन जो के रादा दा फादर है उन्हों सुझा आदिता के तेरी जड़ी लड़की है उन्हों 15 सालना दी होगी काफी दर पहला दा व्या हो जाना चाहिंदा सी क्योंके जे जल्दी ना करिये तब बहुत यह दे पैड़े नतिजे लेट मैरिजिस दे होंदेने डिजास्ट्रस कॉंसी कोईंसी जदा मतल हुंदा पैड़े नतिजे कुछ ही हफतें बाद रादा दी शादी रामलाल दिनाल होगी जो के एक मिडल एजड है पोर्ट बैलिड बनिया है आफ दा नेबरिंग विलेज एक नाल दे पिंड दा मतके वर्गाजी दा टिड है ते मिडल एज है मिडल एज दा मतलब के ओहो यंग नी है लेकिन बनिया है ता इत्थे बच्चों तो नो पता लग गया हो ना क्योंके रामचरन खुद बनिया कास्ट देनाल सबंद रख द कुछ हंजू बगाए जी रादा ने क्योंके उसदा एक होपलेस रोमांस चले रहीम देनाल रहीम खान देनाल कुछ रातां चो उसने रोई यो हो पर उसने फिर बड़ी जल्दी आपने आपने आपनू संभा लेया अथे आपने आपनू किसमत दे हावाले करता के चलो जो ह रहीम खान देनाल को जो होगा अधे होज़ गावदी ते फिर ओह भो हाफ अधें चील्दी मांबनी मतलो जए छे बचे ने बचे होए उस तो बार रहीम खान दी भी मैरीज होगी जी ओदे कोई और इस मैट्र इस मामलच कूई च्वाइस ही नी है ऑँच दे पेरेंट्स न चांदी दे गयने, उस दी दूलन दे लेले, उसनों होर्स दे विठाया, आते बीट आफ दा ब्रास बैंड, तो उनु पता है, ब्रास बैंड जड़ा, जड़ा आम शादियां दे जान्दा हुंदा, जजकल थोड़ा रवाज दा कट गया, तो उस दी बीट ते, उस दी आवा लड़की दे कार लाएगे, जित्थे निकाग पड़ाया गया, उन्तों नु बता है, भी मुसल्माना दे विच बच्चे ओ, निकाग पड़ाया जन्दा है, तो उते काजी ए सारे कम कर देने, उन्तों उसने रहीम खान नू कुछ प्वेस्चिंज किते, फॉर्मल तब अच्छे हो तुसी एथे, देखो, mechanically noted his head, उसने, उसनों पुछया गया कि तु शादी लीते आ रहे हैं, कुछ आइदा क्वेस्चिन किता जन्दा तो उसने अपने हाम लाती, भी हाम एते आ रहे हैं, mechanically, mechanically मतलब है कि उसनों कर रहे हैं, उसनों करवाया जा रहे है, कि दबा पाके करवाया जा रहे है, तो मैं दस्या सिखा कि इस स्टोरी दे विचे, सिंबॉलिजम बहुत ज्यादा, तो उनों दिखनों मिलेगा, होर कोई उसनों चा रहे ही नहीं सी, इंपॉसिबल सी, हुन दुझे पास से जड़ी ओसदी दुलहन है, शाय लिटल गर्ल, जिस स्टोरी दे अल्वदी शादी हो रही है, बचारी बठी हैं कठी होई डार्क रूम दे विच, जो किसे ने क्यार हिनी कितीए कि कप तो तु में तयार है करूं नहीं, उन्हों नहीं पता कि मैं आपने किस अंदकार वाल जा रही है, मुन दो मैं दोना ऊंत़र लाइन ज अपने पुद्दा वयाकरा के, अपनी वाइफ देगे शेही मारता है, बोस्टिड, बोस्टिड तो इस वाइफ दिए जाएफी मारता है, देख्या कि मैं नमाना जा बढणी मेरा कैना मंदा है, see how meekly he obeyed me तो हमेशां डर दी जी के एने अपनी गलनी मननी व्यान नी मनना मैं सब जान दा कहनता है यंग्स्टर्ज नू जोजमाना नू कहनते है जे करें ना दी मैरीज लेट होजे ता है बेर आम्मी आ जान दी है ना सब्सरे जोड़ होगी now he will be alright कहाँ Всå ऩो अपने पिदय और आर्व दिलकुल थीक है बिल्कुल इस तरह जवें कोई शीप हुंदी है, वो अपने बुचर दी वेट कर दी है, जवें कोई पेड अपकसाई दी वेट कर दी हुंदी है, देखो बचो मैं तुम दसे ऐसी के, इस स्टोरी दे विच सिंबल्स किनने है, उस दी वाइफ नो, ऐज़ा शीप अवेट्स इक निश्चा कर दा है, कि वो बदला लएगा अपने पेरेंट्स तो, अपनी फैमिली तो, ते सुसाइटी तो, तब चो इस जगह ते रहीम खान जड़ा बिल्कुल चेंज हो जानदा है, क्योंकि वो इना सारे जणियानों की कर दा है, कि वो इना सारे जणियानों रिस्प यूजन देविच जड़ी है, ओजी इलोजिकल माइड, माइड कुछ चलनी रहा, ओपनी ब्राइड नो, अपनी वाइफ नो, अपनी वाइफ नो, as a symbol of persecution मानदा है, पर्सीक्यूशन दा मतलब हुंदा है, जदो ज्यातियां हुए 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 ने, ता ओजी ओ सिंबल दा मतलब बदला लेना, ते iron entered his, hitherto kindly soul, as he rudely pushed open the door, जिमें ही अपनी वाइफ को जानदा है, ओस दी जड़ी kindly soul है, बच्चों आथे, नोट करन वाली गल है, के उस तो पहला ओस दी जड़ी soul है, ओ आत्मा, ओ ही एक दिया वाली आत्म है, kindly soul है, ते देखो यह लिखिया हुए लेकिन हो किदेज बदल जानदी है, ओ बदल जानदी है, आइरन, आइरन soul दी तरह बदल जानदी है, मतलो उदा पत्थर दील बान जानदा है, जिमें ही हो, अपनी वाइफ को जानदा है, ओ अपनी वाइफ दे उपर सारी अपनी फ्रस्टेशन दी, जो है पड़ास कड़न सोच रहे हैं, यह 30 साल दियां सारी आप पहला दियां गल्ला ने and he had not, he had his revenge क्यों उसने अपने रिवेंज पुरा कर ले बिल्कुल 30 साल नां तक उसने अपनी वाइफ ना ill treatment किती है अपने बच्चेया नो माराया कुटे है and his बलक्स आते अपने बल्दानों जड़े ओदे बल्दने जिना नो खेतांच लेके जाना है ओना नो योसने माराया कुटे है cold with everyone in the village पेंड चाहरी कना लड़े आते आपकी बन गया most hated person in the whole community पूरे समुदाय दे विच्चे हो सब तो क्रीना योग परसन बन गया मान चांदी है कि हाँ मैं हून बहुत वदिया किता है पिंड विच कोई भी निसी जो उसनों समझ सागदा या ए कोशिश कर सागदा समझन दी कि एक एना cheerful थे kind young man एना खुश मिजाज थे द्यालू बन दा एक जंगली जानवर के में बन गया इस strange transformation के में आई ए जीब जी जड़ी ओदेच बदलाव आया एक के में आया पिंड च कोई निसी जान दा ना किसे ने समझन दी कोशिश किती ना ही किसे ने जाने या पहला पहला ता जेड़ाओन दा पिंड वालें दा एटिचूड सी उस दे परती और बड़ाई हरानी पर या सिगा ते बाद वीच ओदेच डर्वी आ गया मिंगल्ड वीद फियर मिंगल्ड मतलब मिल जाना डर्वी आ गया इंडिफ्रेंस आ गया मतलब हुनो उसनों एवाइड करन लागे हो उसना मिलना जुलना पसांद नी सी कर दे किसे तो भी ऊस रहीम खान नू कोई सिंप थी कोई देया या कोई उन्हों समंझ सके किसे तो उसनों प्रापत नी हुई हर कोई उसनों आवाइड करता था शञट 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 मतलब अवाइड करना जद आपा किसे नूं अग्नोर कर देया अ अख्षों ओरे कर देया था कहने हैं आपाँ ते जिथे भी ओ गया उसनों अपने दिल दे बीच हमेशा बिटरनेस ही मिली मतलों बिटरनेस दा मतलों कड़वाहाट और अन्ही ज्यादा आगी उस दे दिल दे अंदर क्योंकि कोई उसना लगाल नी कर दा कोई उसनों समझ दा नी ता हुन रहीम खांदे को बिटरों कख दा की है कि ओ और कोई इ साहिए संसल्साइट्व यंदा में अध्यक्न अग्यू कर दे ऑकट रही है कोई वोसनों रोग टङ नी सालक होई आपनी डर्ल canal काट रहे हैं कॉई भी ओसनों रोग टोग नी साहँ अधाना ती साल तक उसदी पतनी ने जडियां, उसदीयां, जयातियां ने उसदी अगे हो चुकी रही submitted to his persecution persecution दा मतलल में तरनों जयातियां दे से आशी submitted दा मतलल उनों मन दी रही कि में with the slave-like docility that is the badge of our tribe तब अच्यों एथे बड़ी वदियागार लिखी है कहानी कार ने वो कहने है कि एक जमेख slave हुनदा ना जमेख दास हुनदा है उस तरह docility दा मतलल हुनदा है बच्यों जदो कोई आप जिनू भी कोई कम कहिए ओमी कर दवे जमेख कहने है कि गव है जमेख हो जनदा हुन कहने है docility ते हुन उस दी वाइफ ने बिल्कुल ओमी ओदा कहना मनने है उस दी मार खाई गई ओजियातियां सही गई एथे एक गल लिखी है अबास ने के दैट इस दा बैज ओफ हर ट्राइब केंदे ए उस दी जो ट्राइब है ट्राइब है थे सारी यह ओरता नू कहा किया है के ओरता दा हिक बैज है के अपने पती दा हुकम बनना ते ओमी वचारिय हो करी गई बाद विच ओ एन्नी ज्यादा उसनू आदत होगी ए सारी कॉर्परल चैस्टाइजमेंट दी कॉर्पर अजीव जा लगदा सी के पूरा वीक चला गया पूरा हफता चला गया के मिननू कुट नी पई मतलो बहुत अजीव लगदा सी के इक हफते तो मिननू मेरे पती ने मिननू मारे नी ता उन्नू बड़ा ओ लगदा सी के अन्नी आदी होगी कुट खान दी हुन रहीम खान दा अपनी वाइफ नू कुटना, उस दी एवरीडे एग्जिस्टेंस दा पार्ट बन गया, मतलो उस दी रोज मरा दी जिन्दगी दा हिस्सा सी, कि उन्हें अपनी पतनी नू कुटना है, हुने सारीयं गल्लां हो पया-पया मंझे दे सोच रहे है, हुने उस नू नीदान लगी, अपनी लाइफ नू जियेगा, क्योंकि उन्हें इस तरह दा बन गया है, उस दी सेकिंड नेचर बन गया, बीस्ट बन गया, जंगली जानवर बन गया, थे इंडल्जिंग इन्या, थे बच्चों एक इंडल्जिंग इन वर्ड आया है, यहें फ्रेजल वर्ब है, काम दे विचे इन्वॉल्व होई है, अपनी प्रविर्थी किमे जारी रखूँगा, क्योंकि जिसनों वो कुटमार करता सी हो, ता हुन चली गई, ता हुनों दे लिए उखा हो गया, कि अपनी लाइफ में किमें अंडियोर करूँगा, कि में बताऊंगा, इस मोके ते आके शायद रहीम खान इस मोके ते आके उस दे अंदरे फिलिंग आई, हलांके ए फिलिंग ओस दे वाइफ प्रती कोई प्यार दीनी सी, it was not exactly of affection, of affection for his wife, affection दा मतलों दा बचो प्यार प्यार वाली फिलिंग नी सी, पर एक loneliness वाली फिलिंग सी, क्योंनों एक अला रह गया, विदा कि ओ ओ वुमेन, ओ इस तरी जो जी वाइफ है, जिसनों को एना हेट करदा है, नहीं नफरत करदा है, ओ उस दी जिंदगी दा किड़ा बड़ा हिस्सा है, was a part of his life, किड़ा बड़ा ओस दी जिंदगी दा हिस्सा सी, उसनों ए पहला कदे भी अंदाजा नहीं होगा, आज जो हो बहुत ही अपने अपनों एक अला महसूस कर रहा है, हाला के अपनी वाइफ प्रती कोई प्यार नहीं है, लेकिन अपने अपनों क अला महसूस कर रहा है, सिरफ इस करके, कि होनों अपनी इस तरह दी जड़ी बीस्ट वाली, बीस्ट परविर्ती वाली कि में जारी जदो उठ दा है ताहिए काफी लेट हो गया हुंदा दो पैर ही हो गी हुंदी है अते ओ इक वारी फेर दिन अपने दिन दी शुरुआत करदा है बाई कर सिंग इस वाइफ कर सिंग ना मतलब चंगा मंदा बोलना अपनी वाइफ नो कुछ गल्थ गल्ला बोल दा है क्योंकि जो अपनी जड़ी जल्दी हर स्वेर उठाउंती सी अजो अठनी पाया ता फेर उने सारा गुसा अपनी वाइफ नो इवाइफ ते ही कड़ेया के अजो है नी चले गई मैं लेट हो गया पर जो हो जल्दी जान दे मूर्च नी है काली नी कार रहा बड़े राम नालो हो अबलुशंज कि अबलूशंज हुँद हैं जमेगा अपने हाथ मों तो है ना इवलूशंज केंदे हैं फिर अपनी जड़ी आ बक्रिया ने इन अधी मिल्किंग कर दा है क्योंके उसने ब्रेकफास्ट खाना हुँद है उन ब्रेकफास्ट दे विचो उसदिया पिछले दि जड़ियां चपातीज ने, जिन्हों नो अपन अपन बेही चपातीज के ने और बचियां हुए ने, ते फ्रेश मिल्क देवी जो उसने गोट्स दा फ्रेश मिल्क लेया है, उस दे वी चो सोग करके, डुबो के उच चपातीया नो खारे है, फिर ओ थोड़ी दर बैठ जान स्मोकिंग कर देरा है, इस बिलोविड हुका जो जा हुका है उस दे नाल, उस तो हुखिग कर दे नाल, उस दो श्मोकिंग कर दे, नाओ, धा हट वोज वाम, एड अलाइट, विद रेज अफ दा सं श्ट्रीमिंग इन थू तू दा ओपन विंडौ नो बच्चेव, खून तक आपा ने जिनने वी सिंबल्स इस स्टोरीच देखे ने, उना सारे सिंबल्स तो ना सानू एक तरह नाल थोड़ी जी नेगिटिविटी आई है, मतलो कोई इस तरह लगया के कोई बुरी गाल हो रही है, लेकिन पहली वरी स्टोरी देविच सानू एक वदिया सिंबल दिख जो आ रही है कि तो थूदा ओपन विंडो क्योंके उस दी विंडो है जो कर दी ओपन है ओदे विच्चों दी आ रही है, तै तो इस सिंबल तो सानू पता लाद है के हून आनाले टाइम दे विच कुछ चंगा होनाला है, रहीम खान दे नाल, कुई यही चंगा सूचक है, जिनन आ अपने आम करांदे विच हो जांदे ने, जि मैं तुसी पिकदे विच देख रहे हूं, तो अज जो हो डिसाइड कर दा है के आज जो हो खेतांच नी जाएगा, यही विल बी एबसेंट फ्रॉम इस फिल्द खेतांच नी जाएगा, तो आज जो हो की करेगा, यही जो चौपड़ी है उसनु साफ करेगा ताह की करदा है फिर ओहो कुछ एक लंबा जा एक डंडा लेंदा लेंदा है लोंग पोल ते कुछ फटे पड़ाने पड़ाने कपड़े उसदे एक एंड दे उपर बन देंदा है टाय करदेंदा है ते ओहो जदो यज दो रिमूव करन दी कोशिश करदें ताह की लेते है लोंगेज लोर्ण प्रभ देते है ताह उन्ः जात की लेते है लोगेने वक्वे मैंने की यज ने लेत भादे है भादे की लोsis अ फ्लुट्रिंग इन एंड आउट दा मतलब पंक फड़डाने, ट्विटरिंग कॉंस्टेंटली, ता जड़ी अपनी स्पैरो अपनी स्पैरो हुंदी है, तो आजकाली को बड़ी अप भी है, बड़ी मशूर है, ट्वीटर, तुसी ट्वीटर ते देखी हुनी, एक स्पैरो एक पिक्चर हुनी है, तो ट्वीटर जड़ा है, ट्वीटर जड़ा है, ट्वीटरिंग तो ही बने है, ता उना दोस पैर उसदी जड़ी ट्वीटरिंग है, उन्हों लगातार सुन्दी है, ते उसदे पंक फड़डा हुनी है, वाजवी उसनों सुन्दी है, उसदी पहली इस इंपल्स ए हुं दिया है कि हो नैस्ट नू जड़ा अलना उसने देख्या है उसनो खत्म कर दे रेक्टा मतलूं दे इस्ट्राये विद वन स्ट्रोक ओफ इस बोल्ड उस दी हात चपी जड़ा दंडा है उस एक वार देनाल उस नैस्ट नू खत्म कर दे उदी परितिक य् ए हुं दी है पर सम्ठींग विदिन हीम मेड हीम डेजिस्ट पर कुछ उस दे अंदर कुछ ऐसा हुं दा जो उसनो हे करन तो रोकता है देखो हुन तक बच्चे उसने सब लोकानू मारया कुट्या है यह माड़ाई किया है लेकिन पहली वार कुछ होदे मन दे वीच कुछ सँ दे जोब जाला ही नेस्ट नहां तोडाँ मैं तक आपनों दस दा है ना कि उपर के कुछ होदे लाइल चंगा होन वाला है तरह जए चंगा ही हो रहे है कि अनों चेंज हो रहे है ते में होन की करदा हू ओ जड़ा डंडा उसनों सृट देटेंदा ते एक स्टू लाके चार पाई लेके आंदे ते उसदे उपर चड़ जानदे ताके उसनों इक बैटर व्यू दिखे स्पैरो दे करदा जो उसनों इक चंगा व्यू देखे ओ देखन दी कोशिश करदा ताकी देखदा है के तो लिटल फैदरलेस माइट्स ओफ रेड फ्लेश बेबी स्पैरोज हार लिया दे ओल्ड ले इंसाइड ता उसनों की दिखदा है के दो छोटे-छोटे फैदरलेस जिना दे पंखनी हैंगे माइट्स पोद ही छोटे जीव जिना दा रेड फ्लेश या उना दी जडी बोडी लाल है बेवी स्पैरोज उसनों दिख देने जोगे सिरफ एक दिंदी ने हाजे हाल लिया डे ओल्ड ते उदे अंधर पही ने अगे फिर हुन ओज दे जड़े पेरेंट्स ने वाइल दे पेरेंट्स ओदे मावाब दोने हौवर्ड राउंड रहीम खान्स फेस रहीम खान दे जड़े आले दोले मेंट्रान देने हौवर्ड राउंड दा मतल हुंद है आले दोले मेंट्राना स्क्रीमिंग रोला वी पारेने थ्रेटिंग दे मतलब ड्रा रहेने के तुम एननू हाथ ना ला ओसनों बहुत ही मुशकल दिना बेरली अग लिम्स अग दिख दिया है अंदर दी जदो मदर स्पिरो जड़ी है इस ते उस्ते हमला कर दी किया क्योंकिन राहीम खान है क्यांके मदर स्पिरो जड़े है उस्ते हमला कर दी है। तो उसनो हो इक तरह नाल बुरा बला केंदा है, केंदा है, तू मेरी अखी काड़ दे नीसी, प्लग्ड आउट माई आए, ते रहीम खान एक अपने जड़ा हासा होंदा है, उस दे नालो हासद है, आते अपनी सीट तो नीचे उत्तर जांद है, क्लाइम देन फ्रोम हिस पर् स्पैरो नीचे इस पता है लग देना के मेरा आलना तोड़ेगा, तो वो किनी हैरुक आफ़र्स कर दिया है, अपने कारणों प्चान दे लगे हुन स्पैरो जड़ा जड़ा नेस्ट है, उसनो कोई हाम नी होंदा, उसनो कोई हाम नी हुनदा, उमी लग ग गया जए है, एन अगले दिन अपना कम शुरू कर देंदे, रिजियूम शुरू करना, हजे वी ओसनल पिंदे विच कोई गल निंग कर रहे है, पिंदे लेट अपटर्नून् तक अपने गहतरां केम, यां बौिसच अबन बौटि। अनके लेड़ हें, रिजि Aun आपनी मनजी एपटर्नूर्पम्लड्यु अबने देंदे अलगाएं ुआपनी सुरजीपन तो पान इहरें detect. कि आपना जी बैड यह पनी बैड जानादा है ते अपना हुका वी स्मोक कर दा है ते की कर दा है वाचिंग विद लाइव ली इंट्रस्ट बड़े इंट्रस्ट देनाल दा अंटिक्स ऑफ दा स्परो फैमली जो जो अज दे हुन कम्रे दे विच है दो बच्चे ने ते ओधे आपने बच्चे नाम रखता नूरू एंद बुंदू आफ्टर हिस लोग संस काफी दिना तो जडी अपने बच्चे सी नूरू भीच पड़ियान ते बगदू नूरू एंद बॊंदू अपने बच्चे से тут वह पटा तै फिस सब बंदू ऑब द चारे चिड़यां ओबुप्र आण uh the family जड़े नेबर सेगे, उस तो डर दे सी, फ्राइटंड, दर्दे सी, फ्राइटंड ओफिम। उस दा रिसेंट पीसफुल बिहेवियर है, शांत विभार है, उस दा शांत विभार है, उनुँ अजे विव शक्ती निगा नल देख रहे ने, उनो बड़े हरान ने काफी समय तो उसने अपने जड़े बल्द ने बलक्स जीजदा नाम भी दिता होया है नत्थू एंड शिड्डू नत्थू ते शिड्डू नू कदे मारदे होये किसे नहीं सी देख्या अच्छे ने काफी समय तो उसने अपने बल्द नो जिना नाम नत्थू ते शिड्डू है उसनो कदे उसनो मारदे नहीं दिख्या नत्थू ते शिड्डू भी बहुत ज़्यादा खुश ने आते शुकर गुजार ने ग्रेटफूल ने के उना दिया जडिया बूस्ट बोडीज ने बूस्ट बोडीज जडिया जख्मी बोडीज ने जख्मी किमे हुई है क्योंके पहला उना नवचार नो बहुत कुट मार हुन दिसी नत्थू ते शिड्डू दे नाल बल्द ने नाल कौन करदा सी रहीम खान पर हुन हो दिया बूस्ट बोडीज हैड आलमोस्ट हील नो ठ को रही हैं सी तब अच्छे पूरी पैरे दुसान वे पता लगदा है के हुन रहीम खान बिल्कुल चेंज हो चुकिया ओन किसे नाल कुट मार नी करदा बड़ा पीसफूल रह रहे हैं किसे नो माड़ा चंगा नी करदा इवन कि अपनी फैमिली नो मिस करदा है ओन नूरू पैरो ने उसनों अटैक करया ता उसनों ए लगया कि एक देखो छोटी जी चिड़ी है और अपने परवार नो ते अपने बच्चे नो बचान ली किस हाथ तक जा सकती है ते मैं की किता है मैं अपने परवार नो तोड़के रखता मैं खुद अपने बच्चे नो मार रहे है एथे चिडी अपने बच्चानों मरं तो बचान ली, किसे होर दे उपर अटायक कर रही है, क्योंकि उसनों लग रहा है कि इनसान मेरे बच्चानों हाथ लगा, ते मैं खुद अपने बच्चान देनाल कुट मार कर दा रहे हैं, अपनी वाइव देनाल कुट मार कर दा रहे है ता एथे हो बिल्कुल चेंज हो चुकिया, किसने चेंज करता, स्पैरूज ने चेंज करता, ता बच्चे हों तो उनों समझ आ गया होना कि इस चेप्टर दा नाम स्पैरूज की हो है मानसून दा महिना आ गया, एक शाम नू आसमान ते बहुत ज्यादा बदल, ड्राउने बदल चाये होए ने, ओवर कास्ट भी थ्रेटनिंग क्लाउड्स, रहीम खान अपने खेतां तो थोड़ा जल्दी आम तो, than usual, जिमें आम उड़दा उस तो जल्दी आ जानदा है बापस रस्ते चोहो कुछ बच्चेयानू खेड़दे होए रोड़ते देखदा है, पिंड़दे कुछ बच्चेयानू, ओबच्चे ओसे समय पाच जानदेने जदो उनू देखदेने, क्योंके ओँ डर है प्राणा के सानू, मारूगा, कुट्टूगा, इवन के ओए ना डर के प मतलब वियर्थदे विचरहीन खान रोड़ा पांदा उनू रोकन दी के वाई आर यू रनिंग अवे, तुसी क्यों पाज रहे हो, I am not going to beat you, मैं तो नहीं मारागा, मतलब वो देख़ो हुन बदल गया, ओहुन बोल-बोल के दासरे है, के मैं हुजा नहीं रहे है, लेकिन फ आरी होमवर्ड्स अते हो, करनो जल्दी आंदा है वापस अपने बलक्स नू जदो टाइ कर लेंदा है, इस तो मतलब वो बनन लागदा है, के लिए दिनाल, before the big downpour came, उसे समय, downpour, downpour ता मतलब ता मतलब तेज बारिश, उन तेज बारिश, जदो रिजलिंग दा मतलब ब पिक्स दे बिच देख रहे हूं, आंदी हैसनों सी केनने याता है, ये डिजलिंग दे डाउन पोर छ फरक हुंदा है, करदे वी चैंटर करदे हुए रहीं खान अपना जड़ा मिट्टी दा बने होया ओल लेंप दीवा है, उसनों जगान दा है, अर्थन वियर ओल लेंप, मिट्टी आला दीवा हुंदा है, आते की कारदे है, स्पैरोस देले ही, जो उसने मित्तर ने चारे चिडियां होना देले ही, सम् क्रम्स ओफ ब्रेड, ब्रेड दे, अपने रोटी दे कुछ टुकडे रख दे, इस तो बाद अपना खाना त्यार करता हुँ, देखों उन किन ब्रोज नहीं आंदिया, अपने आले ने चो बाहर नहीं निकल दिया, एंग्जियस तो फाइंड आउट, मतला बहुत चिंता लाग दिया है, की हो गया मेरे फ्रेंड्स नू, वाट हैपन तो इस फ्रेंड्स, ता ओहो नेस्ट दे विच्चाति मार के देख दे, पीर इंट दा मतलो चाती मार ना, तो उस नू पता लादा है के कोटेट स्केअड एंड सिटिंग हड़र ड़र वीधिन देर फैदर्स, कोटेट मतला हुनदा है के चारो, चारो चीडियानू कोटेट के हाजयान दा है, चार जदो चार चीज़ा हों दियानू, उसी कहनने है कोटेट, स नेस्ट ले उना दे नेस्ट देविच अलन देविच दा रूफ वाज लेकिंग ता रूफ जड़ी ओउस दे कमरे दी चाता है वो लीक कर रही है उत्हों चात देविच ओपड़ी तपक टपक यह उना दे अलन दे पहर है तो डरे जी बैठने चारे जने रहीम खान की कर बार चला जन्दा है इंदा पोरिंग रेन उस मोले तारवर खा दे विच तु रिपेर दा डेमेज के मैं एसनू ठीक करदा हूं बाइदा ताइम दा जोब वास सैटिस्फेक्टिली दन ही वास थारली द्रेंश्ट जदो वहें कम करके आ जन्दा है वापस मतलों पोड़ी बार जन्दा है जदो चाते ते फिर तो भी दीजडी लीकिंग हूरी हुं दिया ओजन्दा है वह पुरी तरह पी स्थ जन्दा है जदो हमन्जेते बैट दा है तरहीम खान दो चिकान दियाने स्नीजड़ लिगां पर जोबड़ी दीद नहीं और बार उस वरनिग वार नी खत्रे वलते आने दिन दा एंड वेंट तो सलीप दे सोन चला जान दा है अगली मॉर्निंग ही अवोक विदा हाई फिवर उसनों सवेरे बहुत ही ज्यादा बुखार चड़या हूंदा है रात नू सारी रात वहो पिज आ रहा थे उपर गया पिज दे हुए उसने काम किता थे उसनों बुखार हो गया स्वेरे उन जो तो विलेज़ ने काफी दिन देख्या फोर सेवरेल डेज के उहो फील ते नी जा रहा दे गुरू एंग्जियस ता उहो चिंता हो ना नू एंग्जियस अ मतलो चिंता हो नी अते उहो देखना है के वट दा मैटर वाउस के की हो गया तो आपने आपना ली गल कर रहे है ओ बुंदू ओ नूरू तो अनू कौन दाना पाएगा जदो मैं चला गया देखो हुन इस टाइम भी जिस टाइम हो बमार है उस टाइम भी उसनू उना चिडियां ती चिंता है के जे मैं मर गया ता इना चिडियां दा की बनूगा तो देखो किन्ना ज्यादा रहें खान चेंज हो चुक्या है दा पैसंट्स शुक देर हैड सिम्पेथेटिकली अज़े किसान ने जो देखना आयने ओचारे हुन हम दर्दी नाल अपने सिरह लांदेने थे कैंदेने पूर फैलो बचारा दे सएड ही हैस गोन मैड कैंदे वचारा पागल हो गया गोन मैड गोन मैड दा मतलब पागल हो जाना अगली मॉर्निंग रहीम खांदी वाइफ चिंता लगी होई है रोंदी होई केम विधार संज अपने दोनने बच्चे आंदेनाल नूरू ते बुंदू देनाल ते होर ग्रूप ओफ नेबर जेनाल आंदी है कुलेक्टिड इना सिम्थी तो उथे आंदे है मतलब काफी जड़ने कठे होके हम दर्दी वजों कुछ नेबर जड़ने ओकठे होके रहीम खांदी वाइफ ते होदे बच्चे आंदेनाल ते आंदेने जड़ों उसनों तोड़ के अंदर जांदेने ब्रोक देर वे इन दे फाउंड दा लार्ज एंड गॉंड फ्रेम ओफ रहीम खांद लेंग इन दा ब्रूडिंग साइलेंस अफ दा रूम ब्रोकन ओनली बाई दा फ्लट्रिंग ओफ फॉर स्पैरूज उननों की मिल लाजी क बहुत ही वड़ी दे तो नो पता मैं दस्या सिगा के रहीम खान दा जड़ी बाड़ी है काफी मतलब तगड़ी है काफी उचे लंबे का दा हो इनसान है और गॉंड पट इस ताइम हो की है के बहुत ही कमजोर हुई भी है बिकोज पुखा रहा है हो बहुत देर तो ओड़ बॉड़ी जड़ी रहीम खान दी उपई है उस रूम दे विच सनाता पस रहा है बुरूडिंग साइलेंस उस रूम दे विच हो पई है ते उस सनाते नू कौन तोड़ग है ब्रोकन ओली बाए दा फ्लट्रिंग ओफ फोर स्पैरो जड़ीयां चार चड़ीयां रहीम खान फ्रेंड्स ने ओ वाले दौले मड़ा रहीयां ने फ्लट्र कर रहीयां ने पंक फड़फड़ा रहीयां बस बाकी ओजी बॉड़ी जड़ी है वो डड़ बॉड़ी ओओ जमीन दे पई है तब बच्चे ओ इस तरह इस स्टोरी दा एक दुखताई अंधुन दा है रहीम खा वाल करन वाला उसकोल मुझूद सी उमीद है बच्चे ओ के तो अनुए सारी स्टोरी समझ आ गई होएगी फेर भी जेकर तो अनुए किसे दर आंदा कोई डाउट रेंदा है ता तुसी मैंनों कॉंटेक्ट कर सकते हों होंग वजों तुसी जो गलोसरी है और तुसी नोट क करके अपनी फेर नोट बुक्स ते लिखने ने ते मैंनों उस्दियां पिक्स जरूर पेजने ने तन वाल